महिला ने अमहिया थाने में पदस्त महिला आरक्षक और दो सिपाहियों पर गंभीर आरोप लगाए हैं महिला चोरहटा थाना छेत्र के सोनौरी की रहने वाली है जिसने बताया कि वे छै माह पहले अमहिया निवासी असो किराना इस्टोर में काम करती थी अचानक तबियत बिगरने के चलते उसने काम छोड़ दिया था गर्तिवस वे अपनी बेहन के घर अमहिया पहुँची जहां अचानक महिला पुलिस कर्मी पहुँची और उससे थाना ले आई जिसके साथ महिला पुलिस कर्मी और दो आरक्षकों ने मार पीट की जिसमें महिला के कान और सरीर के अन्य अंगों में गंभीर चोड़ पहुची है जिसका उपचार भी उसने कराया है पेडिता ने बताया कि उसके उपर चोरी का जूठा आरोप लगा कर मार पीट की गई है आए सुनाते हैं पेडित महिला ने किस तरह से एक गंभीर आरोप लगाए है जो कि ठोली कि तुम्हारा काम है नहीं वहां क्या कहके मावे कि बॉली कि तुम चोरी की हो ममता के हैं कि आपने ऐसे किया था हम नहीं किये हम माईस उसके यहां से काम छोड़ दी हमारी तवियत खराब हो गई थी तो हम छोड़ दिये थे उसके घर का काम हमारे ससूर आए तो घर ले गए हम डेड़ महीना घर में रहें उसके बाद फिर यहां आगए मैदानी वह बोलती है कि तु मारी हैं मेहला अंदर ले गई कुछ पहले नहीं पूछी हुची सीधे मारना सुरु हमारे कान में कान का पर्दा फट गया कान में सुना नहीं जाए महला वहां अंदर लेकर हम ना वजे रात की छोड़ी है कब लेगे परसं दो बज़े दिन मिले गई है ना वजे रात में थोड़ी है यह कौन थी मंधिया है महला के हम नाम नहीं जानते हैं अगर पहचान जाओंगी बोली के हीरा मोती चुराई है गहानाज गुरिया मेरी ले गई है यह मतलब गर्मी से छोड़ दिये पहले रहे हैं पाँच महीने उसके घर में काम का रहे हैं पहले रहे हैं छोड़े तो गरम नहीं गई है हमको पैसा दे के आमर भाई है जो आई है तो किसको मारो दो पुलिस भी रही है तो उनको मतलब जैंस तो उनको भी बोलती थी कि उनको बोलें ले जाओ पट्टा पट्टा के लो उधर जैंस नहीं मारी मगर बौलती थी कि मारो उधर आई है हमारे जब हम पुलिस ले गई महला तब फिर आदा एक घंटवाद आई है मंता भी आई है इसको मारो आपके बच्चे किसके हैं हमारे बच्चे हैं हमारा नाम प्रमीन यादा